हेलो स्टूडेंट्स, तो लास्ट क्लास में हम लोग pnc स्टार्ट किए थे और pnc में हम लोगों ने फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग पढ़ लिया था। उसमें हम लोगों ने दो प्रिंसिपल पढ़ा था, प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन और प्रिंसिपल ऑफ एडिशन। मैं आप लोगों को रिकॉल करा देना चाहता हूं, जो लोग डायरेक्ट सेकंड लेक्चर देख रहे हैं वो एक मिनट सुन ले। प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन में हम लोगों ने ये देखा था, अगर हम लोग किसी भी दो वर्क को साथ कर रहे हैं, दो जॉब को साथ कर रहे हैं, एक आपका एम तरीके से हो रहा है और दूसरा एन तरीके से हो रहा है, तो जब हम दोनों को एक साथ करेंगे और जब दोनों एक दूसरे पर डिपेंड करेंगे तो उनकी पॉसिबिलिटीज होती थी m into N। और प्रिंसिपल ऑफ एडिशन में हम लोगों ने ये देखा था, जब आप किसी भी वन वर्क को कर रहे हैं, मींस दोनों एक दूसरे पे डिपेंड नहीं कर रहे हैं, आप या तो इस वाले वर्क को कर रहे हैं या फिर आप इस वाले वर्क को कर रहे हैं, मींस दोनों पे आपका वर्क डिपेंड नहीं कर रहा है, तो वहां पे हम प्रिंसिपल ऑफ एडिशन लगाते थे m plus n। मैंने आप लोग को एग्जांपल दिया था 5 बॉयज 4 गर्ल्स का। अगर आपको 1 बॉय एंड 1 गर्ल सिलेक्ट करना है, इस वाले में आपका बॉयज पे भी डिपेंड कर रहा था, गर्ल्स पे भी डिपेंड कर रहा था, क्योंकि हमको बॉयज को भी सिलेक्ट करना है और गर्ल्स को भी सिलेक्ट करना था। और दूसरे वाले एग्जाम्पल में हम लोगों ने ये देखा था, किसी भी आप एक स्टूडेंट को सिलेक्ट कर सकते थे, या फिर बॉयज को या फिर आप गर्ल्स को, तो वहां पे हम लोग प्रिंसिपल ऑफ एडिशन लगाए थे। तो आज हम लोग कुछ क्वेश्चन करेंगे। बेसिकली इसमें हम लोग को कोई बहुत ज़्यादा वो पढ़ना नहीं है, बस आप लोग को सोचना है, बस आप लोग को सोचना आना चाहिए। pnc आपका एक ऐसा चैप्टर है जो आप लोग बिना पढ़े खुद से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, बस आप लोग को सोचना आना चाहिए, बस आप लोग को इमेजिन करना आना चाहिए, बस क्या क्या पॉसिबिलिटीज हैं, क्या क्या हो सकता है। आप लोग बस अगर इतना सोच ले जाएंगे तो pnc कर ले जाएंगे। चलिए देखिए, आज मैं आप लोग के सामने क्वेश्चन लिखा हूँ, how many 3 digits even number. ध्यान से पढ़िए question, how many 3 digits even numbers can be formed using the digits 1 2 3 4 5। सबसे पहले आप लोग तो ये सोचिए इवन नंबर्स कैसे फॉर्म होता है, 3 डिजिट्स इवन नंबर्स कैसे होंगे। आपका यहाँ पे चाहे जो लिखा हो हमको मतलब नहीं है। इवन नंबर आपके वो होते हैं लास्ट में अगर आपके 0 2 4 6 8, अगर आपके लास्ट में ये प्रेजेंट हैं 0 2 4 6 8, तो हम लोग बोलेंगे नंबर इवन है। अगर आपके इनके अलावा 1 3 5 7 9 अगर ये लास्ट में आता है तो हम बोलते हैं वो ऑड नंबर्स है। मींस इवन नंबर्स अगर होना है, अगर 3 डिजिट्स को इवन नंबर होना है तो लास्ट प्लेस पे इनमें से तो कुछ आना पड़ेगा। चलिए, लेकिन अब हमारे पास डिजिट्स क्या क्या है, 1 2 3 4 5। चलिए देख लेते हैं एक मिनट। अब हमको कितने डिजिट्स का बनाना है, 3 डिजिट्स का बनाना है नंबर, तो आप ऐसे कीजिएगा 1 2 3, 3 डिजिट्स बनाना है। और कैसा बनाना है, इवन नंबर्स। हमारे पास डिजिट कौन कौन सी है, 1 2 3 4 5, इन्हीं में से हमको सिलेक्ट करके बनाना है। तो लास्ट प्लेस पे आपका क्या आएगा इसमें से, या तो 2 आ जाए या तो 4 आ जाए, क्योंकि 0 6 8 तो है नहीं, 0 6 8 तो है नहीं, क्योंकि हमको इन डिजिट्स की हेल्प से बनाना है, इन डिजिट्स की हेल्प से बनाना है। तो आपका हो सकता है यहाँ पे 2 आ जाए, हो सकता है 4 आ जाए। ध्यान से सुनिएगा, हो सकता है 2 आ जाए, हो सकता है 4 आ जाए। जब यहाँ पे 2 आएगा, अब आपका यहाँ पे कुछ भी आए ये इवन होगा, या फिर अगर यहाँ पे 4 आए, अब यहाँ पे कुछ भी आए तो ये इवन होगा।
मीन्स आपके पास यहाँ पे कितनी पॉसिबिलिटीज हैं, इस प्लेस पे कितने नंबर्स आ सकते हैं, इस प्लेस पे कितने नंबर्स आ सकते हैं, या तो 2 आएगा या तो 4 आएगा। मीन्स इस प्लेस के लिए कितनी पॉसिबिलिटीज हैं, 2 पॉसिबिलिटीज हैं, इस प्लेस पे 2 पॉसिबिलिटीज है ना। अब रिपीटेशन अलाउड का क्या मतलब है, आप लोग एक मिनट सुन लीजिए। रिपीटेशन अलाउड का मतलब ये है आपका ये जो डिजिट्स हैं, डिजिट्स आपके रिपीट कर सकते हैं। मीन्स आपका 1 1 2 3 4 ये वाला केस भी आपका इसमें चलेगा, क्योंकि थ्री डिजिट्स बनाना है, सॉरी 3 डिजिट्स बनाना है, तो आपका 1 1 2 ये केस चलेगा, 1 1 4 ये केस आपका चलेगा, 2 2 2 मीन्स डिजिट्स आपके रिपीट कर सकते हैं। अगर रिपीटेशन आपका अलाउड नहीं होता तो ये केस आपके नहीं बनते, लेकिन क्वेश्चन में क्या बोला है, रिपीटेशन अलाउड, रिपीटेशन अलाउड है तो ये आप सब बन सकते हैं, कोई प्रॉब्लम्स नहीं है। अब इस प्लेस पे बताइए, इस प्लेस पे कितनी पॉसिबिलिटीज हैं, यहाँ पे तो 2 पॉसिबिलिटीज थी, या तो 2 आएगा या तो 4 आएगा। अब इस प्लेस पे सोचिए 3 डिजिट्स के लिए, इस प्लेस पे अब आपका कोई बाउंडेशन नहीं है, क्यों? इस प्लेस पे आपका चाहे 1 आए, चाहे 2 आए, चाहे 3 आए, चाहे 4 आए, चाहे 5 आए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 2 भी आ सकता है क्योंकि रिपीटेशन अलाउड है। अगर आपका रिपीटेशन अलाउड नहीं होता तो आपके जो नंबर यहाँ आता वो नंबर यहाँ नहीं आता, तब यहाँ पे 4 पॉसिबिलिटीज होते हैं। लेकिन अभी कितनी पॉसिबिलिटीज हैं, 5। आप कुछ भी लिख लीजिए, 1 2 3 4 5 में से यहाँ पे कुछ भी लिख लीजिए। यहाँ पे बोलिए कितनी पॉसिबिलिटीज हैं, यहाँ पे भी सेम वही 5 पॉसिबिलिटीज हैं। क्यों? क्योंकि कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, रिस्ट्रिक्शन सिर्फ इस लास्ट डिजिट पे था, हमने लगा दिया, 2 पॉसिबिलिटीज हैं। ये आपका ये 2 मैं नहीं लिखा हूँ, ये आप लोग कंफ्यूजन मत लाइएगा दिमाग में कि यहाँ पे मैं 2 क्यों लिखा हूँ। 2 मैं 2 और 4 इनके तरीकों को लिखा हूँ, ये तो 2 आएगा या तो 4 आएगा। कितनी पॉसिबिलिटीज हैं, 2 पॉसिबिलिटीज हैं, 2 पॉसिबिलिटीज हैं 2 और 4 की, या तो 2 या तो 4। यहाँ पे 1 2 3 4 5 आपके सब आ सकते हैं। अब बताइए इनको मैं ऐड करूं या मल्टीप्लाई करूं, तीनों को ऐड करूं या मल्टीप्लाई करूं? अब आपके 3 डिजिट्स नंबर बनने हैं, 3 डिजिट्स नंबर बनने हैं, तो ये सब इस पे तो डिपेंड करेगा ना यहाँ पे क्या आ रहा है। तो ये आपका क्या है, प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन है। तो आप यहाँ पे 5 इंटू 5 इंटू 2 करेंगे तो कितने पॉसिबिलिटीज आ जाएंगे, 50 पॉसिबिलिटीज आ जाएंगे। यही आपका आंसर होगा। अभी मैं अगर आपसे इसी क्वेश्चन पूछूं, आप लोग अभी रुके रहिए, देखिए ये तो आपका इवन नंबर था, अगर मैं आपको इसे सेकंड पार्ट में पूछूं, सब कुछ सेम रहने दीजिए, अब आप यहाँ पे ऑड कर दीजिए, अब आप यहाँ पे ऑड कर दीजिए, यहाँ पे आप ऑड कर दीजिएगा तो पॉसिबिलिटीज देखिएगा कितनी पॉसिबिलिटीज होंगे। ऑड कर देंगे तो ऑड आपका क्या होता है, लास्ट में आपका 1 3 5 7 9 है। तो लास्ट में कितनी पॉसिबिलिटीज है बताइए, लास्ट में क्या क्या आ सकता है, 1 3 5 1 3 5, तो कितनी पॉसिबिलिटीज हैं, 3। सेकंड प्लेस पे आपका कितनी पॉसिबिलिटीज है, रिपीटेशन अलाउड है तो 5 में से कोई एक आ जाए मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। सेम यहाँ पे भी 5 में से कोई आ जाए मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो कितना आ जाएगा, 5 इंटू 5 इंटू 3, क्या 75 आ जाएगा। इवन कितने नंबर बनेंगे, 50। इसी इन्हीं डिजिट्स की हेल्प से ऑड नंबर्स कितने बनेंगे, 75, 3 डिजिट्स नंबर। अगर आपको अब इसी में 4 डिजिट बोल दे, आप एक ही क्वेश्चन में सारा कॉन्सेप्ट समझिए, अगर आपको इसी में अभी 4 डिजिट्स बोल दे 1 2 3 4, तो आप क्या करते, 4 डिजिट्स इवन नंबर्स मान लीजिए, तो आपके पास यहाँ कितनी पॉसिबिलिटीज थी, 2 इवन नंबर्स के लिए, 4 डिजिट इवन नंबर, ये आपका 3 डिजिट ऑड है, मैं लिख दे रहा हूँ 3 डिजिट ऑड है, ये आपका 4 डिजिट इवन है, ये आपका 4 डिजिट इवन है। तो आप क्या है, यहाँ पे कितनी पॉसिबिलिटीज थी, 2। अब 4 डिजिट्स हो गया 1 2 3 4, तो लास्ट में आपके पास दो पॉसिबिलिटीज हैं, या तो 2 आएगा या तो 4 आएगा। रिपीटेशन अलाउड है, यहाँ 5 आए, 5 आ सकता है, 5 आ सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं, चारों को आप इंटू कर लीजिए। 4 डिजिट्स ऑड होता तो यहाँ पे 3 हो जाता, बाकी 5 इंटू 5 इंटू 5 इंटू 3 हो जाता। मेरे हिसाब से आप लोग ये समझ गए हैं, 3 digit even number, 3 digits odd number, 4 digit, इन डिजिट्स के हेल्प से डिजिट आपको चेंज कर दे, 6 7 8 कर दे, तो आप लोगों को कोई प्रॉब्लम्स नहीं होनी चाहिए। चलिए आप लोग ये क्वेश्चन अपनी लैंग्वेज में लिखिए, आप लोग जैसे भी समझे हैं। आप लोग प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन में आप लोग जितना ज़्यादा डिफरेंट क्वेश्चन करेंगे, जितना ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, आप लोगों को उतना ज़्यादा प्रैक्टिस होगा। तो चलिए अब हम लोग डिस्कस करेंगे एग्जाम्पल नंबर 2। आप लोग स्क्रीन पॉज कीजिए और क्वेश्चन को 2 से 3 मिनट तक ट्राई कीजिए, क्योंकि जब तक आप नहीं सॉल्व करेंगे तब तक आप लोगों को नहीं आएगा। आप लोग स्क्रीन पॉज करके क्वेश्चन को 2 से 3 बार पढ़िए और कम से कम 2 से 3 मिनट तक पहले सोचिए। चलिए देखिए, given 5 flags of different colors, how many different signals can be generated if a signal requires the use of two flags, one below the other. Question में क्या बोला है आपके पास 5 फ्लैग्स हैं, आपके पास 5 फ्लैग्स हैं डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के, means 1 red, 1 blue, 1 yellow, green, orange, ऐसे ऐसे आपके पास 5 फ्लैग्स हैं, सबके कलर्स कैसे हैं, डिफरेंट हैं। अब आपको सिग्नल बनाना है, सिग्नल बनाना है with the use of 2 flags, one below the other, means एक ऊपर है एक नीचे है। कहने का मतलब ये है, अगर आपका एक फ्लैग ये है, सिग्नल आपको बनाना है, एक फ्लैग ये है तो दूसरा फ्लैग आपका इसके नीचे है, एक फ्लैग आपका ये है, दूसरा फ्लैग आपका ये है, और आपके पास 5 फ्लैग्स हैं डिफरेंट कलर्स के, तो आप ऐसे कितने सिग्नल बना सकते हैं। आप मान लीजिए आपके पास फ्लैग 1 है, flag 1, flag 2, flag 3, flag 4, flag 5। आपके पास 5 फ्लैग्स हैं और आपको सिग्नल बनाने हैं with the use of 2 flags. Means अब हमको इस 5 में से 2 फ्लैग को सिलेक्ट करना है। जब हम लोग कॉम्बिनेशन पढ़ेंगे तो हम लोग सीधा सीधा लिख देंगे 5C2, लेकिन अभी हम लोग को पता ही नहीं है 5C2 क्या है। अभी हम लोग को बस बेसिक करना है, बस बेसिक कॉन्सेप्ट से। चलिए देखिए, अब आपको सिग्नल बनाना है, आपको सिग्नल बनाना है with the use of 2 flags, एक आपका ऊपर है एक नीचे है, वो भी डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के। तो ऊपर आप कितने पॉसिबिलिटीज हैं, आप F1 को रख सकते हैं, F2 को रख सकते हैं, F3 को, F4 को, F5 को। तो ऊपर कितनी पॉसिबिलिटीज हैं, 5 पॉसिबिलिटीज हैं। ध्यान से सुनिएगा, ऊपर कितनी पॉसिबिलिटीज हो गई, 5 पॉसिबिलिटीज हो गई। अब जो कलर आपका ऊपर आ गया है, आपने जो एक फ्लैग ऊपर रखा है जिस भी कलर का, मान लीजिए F3 रखा है और F3 का कलर रेड है, तो नीचे अब आप F3 नहीं रखेंगे, रेड नहीं रखेंगे, क्योंकि रेड रेड तो आपका वो सेम हो जाएगा। आपको कैसे बनाना है, can be generated if signal the use of 2 flags one below the other। आपको दो फ्लैग की हेल्प से बनाना है और सबके कलर्स डिफरेंट हैं। आप F3 F3 तो सेम फ्लैग नहीं रख सकते हैं, with the use of 2 flags one below the other, क्योंकि सिग्नल बनाना है। अगर हम लोग सिग्नल बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। तो इसलिए हमको क्या करना है, डिफरेंट। अगर ऊपर हमने जो फ्लैग सिलेक्ट कर लिया है, नीचे अब हम लोग वो फ्लैग सिलेक्ट नहीं करेंगे। तो नीचे कितनी पॉसिबिलिटीज हैं, 4। और आपको सिग्नल बनाना है विद the help of 2, दोनों एक दूसरे पे डिपेंड करेंगे। अगर ऊपर वाला सिलेक्ट होगा तो नीचे आएगा, नीचे वालों को भी सिलेक्ट करना है, ऊपर वाले पे डिपेंड करेगा। ऐसा नहीं है दोनों इंडिपेंडेंट है, आप ऊपर कुछ भी अलग सिलेक्ट कर रहे हैं, नीचे कुछ अलग सिलेक्ट कर रहे हैं, डिपेंड कर रहा है। जो कलर आपने ऊपर सिलेक्ट कर लिया है वो कलर आप नीचे नहीं सिलेक्ट करेंगे। तो प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लीकेशन सी कितना हो जाएगा, 5 × 4 20। अगर आप ऐसे भी सोच सकते थे, नीचे आपके पास कितनी पॉसिबिलिटीज, अगर आप पहले ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, ये तो हमने ऊपर से लिया, आप अगर नीचे से सॉल्व करते तो नीचे वाले फ्लैग में आप कोई सा भी रख दीजिए, F1 F2 F3 F4 F5, कितनी पॉसिबिलिटीज हैं, 5। अब जो फ्लैग आपने नीचे रख दिया है वो फ्लैग अब आप ऊपर नहीं रखेंगे। एक फ्लैग आपने यहाँ रख दिया है, एक फ्लैग आपने रख दिया है, बचे कितने हैं अब आपके पास, 4। तो ऊपर कितनी पॉसिबिलिटीज हैं, 4। तो आप क्या लिखते हैं, 4 × 5 20। अभी आपको इसी क्वेश्चन में बोल दे 7 फ्लैग्स हैं, 7 डिफरेंट डिफरेंट फ्लैग्स हैं आपके पास, और आपको सिग्नल बनाना है with the help of 2 flags. तो आप लोग क्या करते, 7 डिफरेंट कलर्स के फ्लैग्स थे, 7 डिफरेंट कलर्स के फ्लैग्स थे। अब आप क्या करते, ऊपर कितनी पॉसिबिलिटीज थी, 7 में से आप कोई एक रख दीजिए, 7 पॉसिबिलिटीज थी। अब जो फ्लैग आपने ऊपर रख दिया है वो फ्लैग आप नीचे नहीं रख सकते थे, तो नीचे कितना पॉसिबिलिटीज है, 6। तो 7 × 6 कितना हो जाता, 42। मेरे हिसाब से आप लोग समझ पा रहे हैं। आप लोग इसको जब तक अपने आप से नहीं सोचेंगे, अपने आप से नहीं सोचेंगे, तब तक आप लोग नहीं समझ पाएंगे। इसको अपने आप से सोचने का प्रयास कीजिए। मैं आप लोग को फिर से एक बार बता रहा हूं, आपको 5 डिफरेंट फ्लैग्स दे रखे हैं और हमको सिग्नल बनाना है with the help of 2 flags. अब सिग्नल बनाना तो दोनों फ्लैग आपके डिफरेंट होने चाहिए। तो क्या करेंगे, अब आपके पास मान लीजिए आपने यहाँ से स्टार्ट किया, आपने सबसे पहले नीचे जो रखा है 1 बिलो the other होना चाहिए, एक फ्लैग ऊपर है दूसरा उसके नीचे है। क्वेश्चन बोला है 1 बिलो the other. तो आपके पास यहां सिलेक्ट करने के कितने पॉसिबिलिटीज थी, आप लोग ऐसे सोचिए। आप या तो F1 रखते, या तो F2, या तो F3, या तो F4, या तो F5। तो 5 पॉसिबिलिटीज है ना। अब जो फ्लैग आपने यहां रख दिया है वो फ्लैग अब आप ऊपर नहीं रखेंगे। तो एक फ्लैग आपने यहां रख दिया है, बचा कितने, 4। तो 5 × 4 कितना हो गया, 20। लिख लीजिए आप लोग। अब हम लोग अभी एक क्वेश्चन और डिस्कस करेंगे। मैं आप लोग को सिलेबस, आप लोग ये मत सोचिएगा मैं आप लोग को बहुत धीरे पढ़ा रहा हूँ, धीरे नहीं पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि PNC चैप्टर ऐसा है, समझने वाला चैप्टर है। इसको आप जब तक सोचेंगे नहीं तब तक नहीं हो पाएगा। इसमें आपको कोई बहुत ज़्यादा फार्मूला नहीं लगाना है। आगे हम लोग फार्मूले पढ़ेंगे, लेकिन हम लोग को ऐसे बेसिक कॉन्सेप्ट सोच के ऐसे ही करना है। चलिए आप लोग इसको लिख लीजिए, हम लोग एक एग्जाम्पल और डिस्कस करते हैं। अब आप लोगों को क्या करना है, वर्ड्स देखिए, अब आप लोग को वर्ड्स फॉर्म करना है with the help of this letter. क्या बोला है, find the number of 3 letter words with और without meaning which can be formed out of the letters of the word cry, repetition not allowed. Means repetition not allowed का क्या मतलब है, अब आप पहले क्वेश्चन समझिए। क्वेश्चन में आप लोग को ये बोला है, आपको जो ये वर्ड दे रखा है क्राई, CRY, आप लोग को एक वर्ड दे रखा है। अब आप इस वर्ड में जितने भी लेटर्स हैं उनके हेल्प से हमको क्या बनाना है, 3 लेटर्स का वर्ड बताना है विथ और विदाउट मीनिंग, मतलब उसका मीनिंग हो या नो। रिपीटेशन not allowed का मतलब ये रिपीटेशन नहीं अलाउड मीन्स आपका ये CCC, ये वाला केस पॉसिबल नहीं है, RRY ये पॉसिबल नहीं है। रिपीटेशन not allowed का मतलब है आपको जो आपके 3 लेटर्स हैं, जो वर्ड्स आपको बनाने हैं, सभी लेटर्स आपके एक एक बार आएंगे, मीन्स रिपीट वो नहीं होंगे। रिपीटेशन not allowed का मतलब ये है। चलिए देखिए, तो आपको बनाना है 3 लेटर्स का वर्ड बनाना है, 1 2 3, 3 लेटर्स आने हैं। अब आप लोग ये बताइए यहाँ पे कितनी पॉसिबिलिटीज हैं, यहाँ पे कौन कौन से वर्ड आ सकते हैं? या तो सी आएगा, या तो आर आएगा, या तो वाई आएगा। कितनी पॉसिबिलिटीज हैं? 3 पॉसिबिलिटीज। जो लेटर आपका यहाँ पे आ गया है, जो लेटर आपका आ गया है, मान लीजिए, एज्यूम कर लीजिए सी आपका यहाँ पे आ गया है, सी आपका यहाँ पे आ गया है। अब आपके पास कितनी पॉसिबिलिटीज हैं? 2 पॉसिबिलिटीज हैं, क्योंकि रिपीटेशन not allowed है। अब यहाँ पे सी नहीं आ सकता है, मीन्स या तो आर आएगा या तो वाई आएगा, 2 पॉसिबिलिटीज हैं यहाँ पे। हम मान लेते हैं यहाँ पे वाई आ गया, अब यहाँ पे सी आ गया, यहाँ पे वाई आ गया। अब रिपीटेशन अलाउड नहीं है, सी भी नहीं आ सकता है, वाई भी नहीं आ सकता है, तो कितनी पॉसिबिलिटीज है? आर, सिर्फ एक पॉसिबिलिटीज है। तो 3 × 2 × 1 कितने हो गए? 6 हो गए। अब आप लोग ऐसे भी सोच सकते हैं, आइए इसलिए मैं छोटा वर्ड लिया हूँ ताकि मैं आप लोग को फॉर्म करके दिखा सकूं। देखिए हो सकता है आपका यहाँ पे सी आए, यहाँ पे आपका वाई आए और यहाँ पे आपका आर आए, एक पॉसिबिलिटीज तो ये है। अब हम मान लेते हैं यहाँ पे सी नहीं आ रहा है, आर आ रहा है, यहाँ पे सी आ रहा है और यहाँ पे वाई आ रहा है, आर वाई सी। इस बार यहाँ पे आर ना आकर के क्या आ रहा है? Y C R. अब इन दोनों को चेंज कर दीजिए, why R C और एक आपका वही वर्ड सी आर वाई। यही तो 6 पॉसिबिलिटीज हैं। इसके अलावा आप कोई वर्ड नहीं बना सकते हैं। आप लोग देख लीजिए, आप किसी भी तरीके से इनको अरेंज करेंगे सी आर वाई को। बेसिकली आपको करना क्या है, अब आप लोग कॉन्सेप्ट सुनिएगा। कॉन्सेप्ट ये है, 3 लेटर्स का आपके पास वर्ड था और 3 लेटर वर्ड्स का आपको पास बनाना था। बेसिकली आप इनको कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं। सी यहाँ पे रख दीजिए, वाई यहाँ पे रख दीजिए, आर यहाँ पे, आर यहाँ पे, वाई यहाँ पे, सी यहाँ पे, आपके पास अरेंज यही है। अभी हम लोग फैक्टोरियल पढ़ेंगे। अगर आपके वर्ड्स डिस्टिंक्ट हैं, आप लोग यहाँ पे देखिएगा कोई भी वर्ड्स रिपीट नहीं कर रहा है, कोई भी वर्ड्स यहाँ पे रिपीट नहीं कर रहा है, सभी लेटर्स आपके क्या हैं, डिस्टिंक्ट हैं, सभी लेटर्स आपके डिफरेंट हैं, मीन सी आर वाई, कोई भी लेटर आपका रिपीट नहीं कर रहा है। अगर कोई भी लेटर रिपीट नहीं कर रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, 3 फैक्टोरियल्स इसको आप घुमा सकते हैं। ये हम लोग फैक्टोरियल जब परमुटेशन हम लोग स्टार्ट करेंगे, अभी तो हम लोग बेसिक बेसिक पढ़ रहे हैं, प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लीकेशन और एडिशन के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। अभी नेक्स्ट एक्सरसाइज आपका उसी पे है, प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लीकेशन पे भी ही है। तो नेक्स्ट उसके बाद जो है हम लोग परमुटेशन स्टार्ट करेंगे तो हम लोग ये सब पढ़ेंगे। अभी मैं आपको 4 लेटर्स का वर्ड बोल दूं, 4 लेटर्स का वर्ड आप ऐसे समझिए, आप मान लीजिए मैं चलिए कोई वर्ड ले ले रहा हूं, मान लीजिए लार्ज, LARGE, ये आपका 5 लेटर्स का वर्ड है। अब मैं आपसे बोलूं हमको 5 लेटर्स का वर्ड फॉर्म करना है विद और विदाउट मीनिंग, रिपीटेशन अलाउ नहीं है, मींस 1 2 3 4 5। तो यहाँ पे कितनी पॉसिबिलिटीज है, 5 में से कोई एक आ जाए। जो लेटर यहाँ पे आ गया है अब वो लेटर यहाँ पे नहीं आ सकता है, तो कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा।
अब जो लेटर यहाँ पे आ गया, यहाँ पे आ गया, यहाँ नहीं आ सकता है, तो कितनी पॉसिबिलिटीज हो गई, 3, यहाँ पे कितना 2, यहाँ पे कितना 1, तो 5 into 4 into 3 into 2 into 1 into 1, तो आपकी ये पॉसिबिलिटीज होंगे 5 4 20, 3 60, 120 पॉसिबिलिटीज। हम लोग यही पढ़ेंगे। 5 फैक्टोरियल इसका आंसर होता है, 3 फैक्टोरियल इसका आंसर होता है। 10 लेटर्स का वर्ड दे दिए, अगर आपके सभी लेटर्स आपके डिफरेंट हैं, मीन्स लेटर्स आपके रिपीट नहीं कर रहे हैं वर्ड में, तो 10 फैक्टोरियल हो जाएगा अगर आपको 10 लेटर्स का वर्ड बनाना हो तो। अब आप लोग नेक्स्ट टर्न पे एक्सरसाइज 7.1 सॉल्व करके आएंगे। होमवर्क है आप लोगों का NCERT exercise 7.1, NCERT exercise 7.1। Next turn पे हम लोग इसको डिस्कस करेंगे, आप लोग क्वेश्चन सॉल्व करके आइएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Okay, thank you class.